तो फाइनली दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। मुझसे काफ़ी सारे लोगों ने ये बोल दिया है कि भाई हम यहाँ बॉलीवुड मिक्स सॉन्ग बनाना चाहते हैं, लोफी सॉन्ग बनाना चाहते हैं, जिसे स्लो एंड रिवर्ब सॉन्ग बोलते हैं, और जैसे बॉलीवुड ओल्ड मिक्स सॉन्ग बनाना चाहते हैं, तो क्या ये चैनल अगर हम बनाएं ये चैनल मोनेटाइज होंगे? पॉलिसी क्या कहती है? और आप लोगों ने कई सारे लोगों को ऐसे चैनल बनाते हुए देखा होगा और उनके चैनल पे ऐड भी चल रहे हैं और वो पैसा भी रियलिटी में कमा रहे हैं एडसेंस के through, not a promotion, sponsorship के अलावा वो ऐड से ही पैसा कमा रहे हैं। तो वो लोग कैसे पैसा कमा रहे हैं और अगर आप लोग इस फील्ड में आते हैं तो क्या आप लोग पैसा कमा सकते हैं? यूट्यूब पर क्या कहना है और आप लोग कैसे पैसा कमा सकते हैं उन लोगों की तरफ? और कई लोग बनाते हैं लोफी सॉन्ग, उनको मिल जाता है copyright. सारे सवालों का जवाब आज की वीडियो के अंदर देने वाला हूं। बस जल्दी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात बोलना चाहूंगा, चैनल पे नए हो, सब्सक्राइब नहीं करा अभी तक तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब तो मारो। देखो सबसे पहले हम बात यूट्यूब की पॉलिसी की करें तो यूट्यूब के अनुसार अगर आप बॉलीवुड मिक्स, ओल्ड मिक्स या remix, DJ mix, lofi song, slow and reverb song इस टाइप का कुछ भी बनाते हैं तो वो तो मोनेटाइज नहीं होगा। लेकिन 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 हमारे देश के लोग बहुत तेज हैं मेरे भाई, हर चीज में कोई ना कोई जुगाड़ निकाल ही देते हैं। यूट्यूब के कहने से कुछ नहीं होता भाई। अब लोग जो पैसा कमा रहे हैं वो कैसे कमा रहे हैं, देखो इसमें पैसा कमाने के जरिए अलग अलग है। अगर हम सिर्फ यहां पर यूट्यूब एडसेंस की बात करें, हम स्पॉन्सरशिप की बात करें, एडसेंस से पैसा कैसे कमाएं उस बारे में बात कर रहे हैं, तो हम इसमें भी अलग-अलग तरीके से लोग पैसा कमाते हैं। सबसे पहले देखो पैसा कमाने के लिए क्या करते हैं लोग, या तो उनका नया चैनल होगा या उनका पुराना चैनल होगा। पीछे स्क्रीन ऑन करना भूल गया था। तो हम बात करते हैं या तो उनके पास नया चैनल होगा या पुराना चैनल होगा। देखो कंडीशन क्या क्या कहती है कि अगर आपका नया चैनल है तो वो लोग क्या करते हैं, उस नए चैनल पे लोफी सॉन्ग डालते हैं और उस चैनल को देखो वीडियो तो वायरल होती है तो उसमें सब्सक्राइबर बेस अच्छा खासा मिल जाता है, ठीक है, सब्सक्राइबर मिल गए और उसके बाद उस चैनल को कर देते हैं वो सेल, जो अच्छे खासे रेट में सेल हो जाता है। और या तो फिर वो ये काम करते हैं कि उसमें जो भी ऑडियंस आई है, सब्सक्राइबर आए हैं, वो सब सॉन्ग सुनने वाले हैं, तो वो उसमें फिर अपना ओरिजिनल सॉन्ग डालना स्टार्ट करते हैं ताकि कुछ ऑडियंस उसमें से वो आपको उनका सॉन्ग देखना स्टार्ट कर दे और उन उसी चैनल को आगे बढ़ा के ले चलते हैं फिर अपना जेन्युइन कंटेंट के साथ। ये तो रहा एक अलग तरीका। अब जो सिर्फ लोफी सॉन्ग डाल रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं वो कैसा कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो किसी और कंटेंट से सबसे पहले चैनल को मोनेटाइज करते हैं या फिर मोनेटाइज चैनल कहीं से खरीद लेते हैं, ठीक है। अब चैनल तो ऑलरेडी मोनेटाइज है, उसमें अगर सॉन्ग डालते हैं तो उसमें या तो copyright क्लेम आएगा स्ट्राइक एकदम से नहीं आएगी, copyright क्लेम ही आता है। copyright क्लेम आएगा, क्लेम आ गया तो पैसा नहीं मिलेगा, अब क्लेम नहीं आया तो जितना ऐड आएगा उसका पैसा उनको मिल जाएगा। अगर क्लेम आता है तो ऐसा होता है कि वो लोफी सॉन्ग में किसी किसी पार्ट में क्लेम आता है, तो उस क्लेम वाले पार्ट को कर देंगे या ट्रिम या म्यूट या उसको डिलीट कर देंगे। अगर म्यूट करते तो भाई गाने का इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, तो वो उस भाग को क्या कर देंगे, म्यूट कर देंगे। जो डीजे मिक्स वाले होते हैं वो ये काम करते हैं, जैसे अलग अलग सॉन्ग की उन्हें क्लिप ले ली तो किसी एक सॉन्ग में आ गया copyright क्लेम, तो उस सॉन्ग को कट कर देंगे, ठीक है। अब जो सॉन्ग में copyright क्लेम आया वो तो कट हो चुका, तो क्लेम हट गया यहां से। अब वो सॉन्ग अब मोनेटाइज हो सकता है और एड भी उसमें आ सकते हैं। चैनल पहले से मोनेटाइज है, youtube ने उसे उस समय चेक करके मोनेटाइज कर दिया था, लेकिन अब इसमें पढ़ रहे हैं लोफी सॉन्ग या फिर डीजे मिक्स सॉन्ग, तो वो सॉन्ग पढ़ने के बाद उस सॉन्ग में जो ऐड आएगा उसकी रेवेन्यू मिलती जाएगी। अगर किसी वीडियो में उनको लगता है कि भाई इसमें स्ट्राइक आ सकती है, उस वीडियो को कुछ दिन बाद, दो तीन दिन बाद उसे डिलीट मार दिया जाता है, जब उसमें व्यूज आने खत्म हो जाते हैं, ठीक है। और जो वीडियो व्यूज आ रहे हैं उनको चलते रहने दे-, दिया जाता है। बट एक चीज है, अगर आप इसको लाइफ टाइम लेके चलना चाह रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हैं मेरे भाई, कोई फायदा नहीं होगा, होगा क्योंकि कभी ना कभी आपके चैनल को टर्मिनेट कर दिया जाएगा या एडसेंस को सस्पेंड कर दिया जाएगा या फिर आपको copyright स्ट्राइक आ जाएगी। इसमें आप करियर नहीं बना सकते मेरे भाई, ये बात हकीकत है। और बात करें लोफी सॉन्ग की, देखो लोफी सॉन्ग आप डालते हैं तो लोफी सॉन्ग में आपको मिल जाता है copyright क्लेम। अब वो copyright क्लेम ऐसा होता है कि पूरे ऑल ओवर सॉन्ग में मिलता है। अगर आप डीजे मिक्स बना रहे थे उसमें अलग-अलग सॉन्ग कट करके लगाते हैं आप, दो तीन सॉन्ग, दस पंद्रह सॉन्ग, बीस पचास सॉन्ग आप मिक्स कर दिया तो किसी एक सॉन्ग में आया तो उसको ट्रिम कर दिया। बट लोफी में ऐसा नहीं होता है, अगर गाना ट्रिम करते तो गाने का पूरा सुर बिगड़ जाएगा और क्लेम आता तो पूरे सॉन्ग में आता है। तो ये क्लेम कैसे हट सकता है, इसका भी जुगाड़ है मेरे भाई। अब मैं इस वीडियो में उसका जवाब नहीं दे सकता क्योंकि मैंने इससे पहले एक और वीडियो बना रखी है, वो वीडियो का लिंक मैं यहाँ पर एंड स्क्रीन में दे दूंगा, साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा कि कैसे क्लेम हटा सकते हैं। जो क्लेम आता है copyright क्लेम लोफी सॉन्ग के अंदर, स्लो एंड रिवर्ब सॉन्ग जिसे कहते हैं, उसमें क्लेम कैसे हटा सकते हैं, पूरा जेन्युइन प्रूफ के साथ बता रखा है मेरे भाई। तो इस वीडियो को देखना और ये वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर करता है, इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना। अब मैं मिलूंगा किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड।